तो आज हम लोग जा रहे हैं मुझे कोई फिकर नहीं है क्योंकि आप लोग तो जानती है मुझे दो तीन अबॉर्ड में मिले एक अपोईंटी का जो इसमें मैं प्रिफेक्ट बनाऊ और एक मेरिट काल मुझे तो कोई दिक्कत नहीं होगी पर मेरी जो बैन पीछे दोनों उन चलिए देखते हैं वहाँ क्या होगा अभी तो मैं अपने स्कूल जाने हूँ पर उसके बाद तो मेरा तो मैं अपनी बहन लोग के श्कूल जाओंगा तो जाओंगा तो इस बक्त मैं गन्नु महाराज के स्कूल DPS आ चुका हूँ गन्नु महाराज के टीचर से इंट्रेक्शन के बाद हम लोग नीचे निकल पड़े तो पता चला कि उनके हॉल में किताबों की एक परदर्शनी लगी हुई है गन्नु महाराज को काफी इंट्रेस्ट है बुक्स पढ़ने में तो वो जीद करने लगे कि पापा चली ना बुक्स की परदर्शनी को देख लेते हैं और जो DPS का मॉर्निंग जो प्राइमरी सेक्सेन है ना उसमें हमेशा कुछ नकुछ एक्टिबिटी होती है और वो भी एक्टिबिटी जो होती है वहाँ पर बड़ा ही प्रेणा दाई होती है और बच्चों के उत्साव वर्दन के हिसाब से होती है तो आज की जो वहाँ पे पुस्तकों की प्रदर्शनी लगी हुई थी उसमें काफी अच्छे अच्छे पुस्तकों को मैंने भी देखा साहित्तिक पुस्तके भी थी और बच्चों के मनोवज्ञानिक विकास के लिए पुस्तकी थी वहाँ पे वज्ञानिक पुस्तके भी थी हर तरह की पुस्तकों का भंडार वहाँ पे था काफी संक्या में पेरेंट्स भी बच्चों के साथ उन पुस्तकों को देख रहे थे मैंने भी सारे पुस्तकों को एक एक करके देखा बड़ा ही अच्छा लगा काफी चिरपरचित लोग नजर भी आये वहां पे लेकिन उनसे मुखातिब हुए बगर मैं अपने काम में लगा रहा क्योंकि हमें जल्दे ही निकलना था सेनियर स्कूल के लिए तो प्रदस्नी में गंणु महाराज ने काफी दिल्चस्पी दिखाई और उसके बाद हम लोग बाहर निकल पड़े और बाहर निकल कर गंणु महाराज को फिर से याद आई कि मुझे कुछ पुस्तक लेना था मैंने गन्दू माराज के मनोसरसा को देखा और उनसे पूछा गन्दू माराज, पेरें टीज़स मीट तो हो गया और आपने देखा कि अंदर में आपका एक जिविशन लगा हुआ है बुक्स का हाँ मैंने देखा वहां पर नौलेज की बहुत आदे बुक्ते और अलग अलग अनिमल्स के बुक्ते मैंने उसमें से एक तो देखा अच्छे से और शार चैप्टर भी रेखा एक बॉड़ी पार्ट लगा तो बहुत बढ़िया भी लगा तो कोई किताब पसंद ही तो आप लेना चाहिए था वहाँ पर हाँ तो चलिए फिर से है कोई बात नहीं तो इस वक्त हम रोड डीपीज से स्कूल में है और गन्नु महराज अपने स्कूल में पीटर्ट या पैरेंट टीचर्स मिर्स से अब निकल चुका है बाहर इनके टी अजया कि गन्नु महराज ने आपको बताया रिजल्ट एज एक्सपेक्टेड था टीचर्स ने काफी अप्रेसियेट का किया गन्नु महराज का और कहा कि यह और भी बेटर कर सकते हैं और बहुत अच्छा कर सकते हैं तो अच्छा लगा बिइग पैरेंट्स आ रिली फेल ब बोलते हैं तो उनके इंदर तो घबराहट लाजमी है वो नहीं चाहती थी कि यह गन्नु महराज हमारे स्कूल में जाए वो दोनों अपनी मम्मी को ले जाना ही प्रेफर करती है क्योंकि मैं जब जाता हूं तो मैं क्वेरी भी करता हूं और जो कुछ भी होता है वहां पे उ अपनी सुबेवस्तित और चोड़ी है कि ऐसाट प्रोब्लेम कभी आता नहीं है और इस वड़े हम लोग पहुच चुके हैं डेपीस स्कूल के पास आप देखिए हमारे सामने में ये लक्षी मार्केट का इलाका है और लक्षी मार्केट के इलाके में आनेक बाद थोड़ी अपनी गारी पार्किंग का यहां पे यूसू हो सकता है फिलहाल थोड़ा सा रास्ता छोड़के में बढ़ा सामने दिखाता हूं साइड वह देखिए डेपीस स्कूल तो मैं गारी को पार्क कर लेता हूं गण्वाराज यहां लगाते है क्योंकि कि किसी को आने जाने प्रो अपनी में थोड़ा टाइम है में दस बजे के पहले नहीं खुलेगा है तो तबक हम लोग पहुंच चुके हैं डेली पब्लिक स्कूल और देखे यह गेट नमबर त्री है और यह देखे यह कमलेज जी है और यहां के गार्ड है चुस्ट और दुरूस्ट सब कुछ यह स्क पुरे इंडिया में देली पब्लिक स्कूल की एक अपनी पहचान है इनका यह कैंटीन है और यह सेक्षन है की वगरा जमा करने के लिए तो अंदर चलते हैं सीनियर स्कूल में भी टेकनोलोटी एंड गेम्स रिलेटेड एक परदस्वी लगी हुई थी गन्व माराज वहां गेम खिलने में इंटरिस्टेड हो गए उनको बड़ा मज़ा आता है इन सब चीजों में उन्होंने तरह-तरह के स्पोर्ट्स में वहां पे हिस्सा लिया और अपनी दीदी की तस्वीर को देखकर गन्व माराज काफी खुस हो गए